हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं Streptococcus gallolyticus की। तो Streptococcus gallolyticus ये देखिए ग्राम पॉजिटिव है, जाहिर सी बात है। यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे लाई कर रहा है, तो ये ग्राम पॉजिटिव सारे हैं, तो ये ग्राम पॉजिटिव हुआ और कॉलोनाइजेस द गट, तो ये गट में कॉलोनाइज होता है और can cause bacteraemia and infective endocarditis. तो ये बैक्टीरीमिया और इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस कॉज कर सकता है। और उसके बाद फिर देखिए, अच्छा एक चीज़ यहाँ हम बताना भूल गए कि ये Streptococcus gallolyticus को पहले Streptococcus बोविस भी बोला जाता था, ठीक है। तो ये नाम, ये नाम हमको कंफ्यूज नहीं होना, दोनों एक ही चीज़ हैं। और patient with Streptococcus gallolyticus endocarditis have increase incidence of colon cancer. अगर किसी को इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस हो रहा है वो भी Streptococcus gallolyticus की वजह से, तो इसमें कोलोन कैंसर का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमको याद रखना है। यहाँ पे सबसे पहली बात कि ये ग्राम पॉजिटिव है, ये देखिए ग्राम पॉजिटिव सारे हैं, और ये कॉलोनाइजेस द गट, तो गट्स में कॉलोनाइज होता है और कैन कॉज बैक्टीरीमिया, तो ये बैक्टीरीमिया कॉज करता है, इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस कॉज करता है, दो चीज़ हुआ है। और इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस अगर ये कॉज कर रहा है तो इस कंडीशन में कोलोन कैंसर का चांस बढ़ जाता है, बस ये चीज़ है। और देखिए इसका नाम बोविस है, तो बोविस इन द ब्लड, तो ब्लड में आएगा वही है कि बैक्टीरीमिया ये कॉज करेगा बोविस इन द ब्लड, और जब ब्लड में आएगा तो ये इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस कॉज करेगा और यही कॉज करेगा कैंसर इन द कोलोन, तो सी से कोलोन, ठीक है, कैंसर और कोलोन, ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पे इससे याद रखना है। तो ये हमारा Streptococcus gallolyticus ये भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हमारे पास इस कोकाई में सिर्फ इंटेरोकोकस बचा, इंटेरोकोकस की हम बात कर लेंगे तो हमारा ये पूरा स्ट्रेप्टोकोकस और स्टेफाइलोकोकस ये दोनों हमारा कंप्लीट हो जाएगा।